इंडिया में दोस्तों जीब के बारें बात करें तो ऑफको जीब कमपस और जीब रेंगलर ही देखनी को मिलते है जोकि जब काफ़ी कम देखनी को मिलते है पर कुछ दिन पहले ही जीब कमपस का इक न्यू वरिजन लांच हो चुका है Jeep Compass Trailhawk और guys आपको 2022 या 2023 में आपको 2 या 3 car और Jeep का देखनी को मिलेगा जो कि guys आपको 7-seater और दोस्तो 5-seater में देखनी को मिलेगा तो दोस्तो बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे Jeep का upcoming car है और दोस्तो कितना price तक इंडिया में देखनी को मिल सकता है तो guys पहला car है Jeep Meridian इसका price के बारे में बात के तो दोस्तो आपको 30,00-35,00,000 X और रूप price देखनी को मिल सकता है एक car guys आपको 7-seater में देखनी को मिलेगा जैसे कि दोस्तो आपको Jeep Compass देखनी को मिलता है वैसे ही दोस्तो इसका भी look आपको similar ही look देखनी को मिलेगा श्रिप दोस्तो आपको Jeep Meridian में 7-seater का option देखनी को मिल जाएगा जो कि guys आपको Jeep Meridian भी आपको 4x4 का option देखनी को मिलेगा ये car दोस्तो आपको 2-liter का petrol और diesel दोनों ही engine में देखनी को मिलेगा और guys transmission के बारे में बात करे तो guys आपको manual और automatic दोनों ही transmission में देखनी को मिल सकते है with 8-speed gearbox के साथ और guys बात करें इसमें क्या-क्या features देखनी को मिल सकते है तो guys इसमें आपको 10.1 inch का infotainment system देखनी को मिलेगा panoramic sunroof देखनी को मिलेगा और guys इसमें आपको Monty John climate control देखनी को मिलेगा और guys इसमें आपको 360 degree camera देखनी को मिलेगा और guys इसमें आपको 6 airbag भी देखनी को मिल जाएगा launch होने के बाद दुस्तो इसका rival के बारे बात के तो guys आपको Toyota Fortuner देखनी को मिलेगा और दुस्तो MG Gloster देखनी को मिलेगा जो कि guys Toyota Fortuner और दुस्तो MG Gloster से compare करें तो guys आपको काफी अच्छा interior look देखनी को मिलता है और दोस्तो features भी इसमें ज़्यादा देखनी को मिलता है Jeep Meridian पे तो guys देखते कि launch के बाद इसका अगर दोस्तो 35 lakh exorum price रहता है तो दोस्तो काफी अच्छा है और दोस्तो दुसरा car है Jeep Renegade इसका price के बारे में बात करें तो guys आपको 10 lakh से 15 lakh exorum price देखनी को मिल सकता है एक car दोस्तो आपको compact exubi में देखनी को मिलेगा 5 seater पे और guys इसका rival के बारे में बात करें तो दोस्तो आपको vitara बिरिजा देखनी को मिल जाएगा Hyundai Venue देखनी को मिल जाएगा और guys crata भी देखनी को मिल जाएगा जो कि guys Jeep Renegade के बारे में बात करें तो दोस्तो आपको काफी एक exubi look देखनी को मिलता है जो कि guys इसका tire stage भी आपको काफी बड़ा देखनी को मिलेगा और दोस्तो इसका interior का भी look भी देखें तो दोस्तो आपको काफी premium और दोस्तो काफी अच्छा look देखनी को मिल जाएगा और guys इसका बात करें features के बारे में तो guys इसमें आपको 8.4 inch का infotainment system देखनी को मिलेगा जो कि guys support करेगा android auto और दोस्तो apple carplay और guys इसमें आपको panoramic sunroof भी देखनी को मिल जाएगा और guys इसका light के बारे में बात करें तो guys इसमें आपको all led lights देखनी को मिलेगा तो guys देखते की कब तक launch होता है और guys जीब का तिसरा car है जीब Grand Cherokee इसका price के बारे में बात करें तो guys आपको एप्रॉक 75 lakh exorum price देखनी को मिल सकता है जो कि guys ये car आपको 7 sitter में देखनी को मिलेगा और guys इसका बात करें इंजन के बारे में तो दोस्तो इसमें आपको 2 इंजन देखनी को मिलेगा पेट्रोल में 3.6 liter का और दोस्तो 5.7 liter का एक car दोस्तो आपको सिप automatic version में देखनी को मिलेगा with 8 speed gearbox के साथ और guys इसमें बात करें क्या क्या फीचर्ष देखनी को मिल सकता है तो guys आपको अपको एक का 4 x 4 का ही option में देखनी को मिलेगा और दोस्तो इसमें आपको 10.1 inch का info 10.1 system देखनी को मिलेगा और guys इसमें आपको driving mode देखनी को मिल जाएगा और guys इसमें आपको 4 John Climate Control देखनी को मिल जाएगा और guys इसमें आपको Dual Panel Panoramic Sunroof देखनी को मिलेगा जो कि guys इसका Rival के बारे बात के तो guys आपको BMW X5 देखनी को मिलेगा और दोस्तो Mercedes Benz GLE देखनी को मिलेगा तो guys यह था 3 Jeep Compass Upcoming Car के बारे में जो कि दूस्तों आपको 2022 या फिर 2023 में देखनी को मिल सकता है एगर guys आपको वीडियो पसंद आए तो दूस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और दूस्तों इसे वीडियो देखना चाहते तो guys इस चनल कीजिए सब्सक्राइब मिलते किसी नेक्ट वीडियो के साब